नमस्कार दोस्तों, बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको जो जानकारी देने वाला हूं वो बहुत ही काम की साबित हो सकती है आप सभी लोगों के लिए। तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखिए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए ताकि हमें समझ में आए कि हाँ आपको हमारी दी हुई जानकारी अच्छी लगी है। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों जैसे कि आपको पता ही है, आप जानते हैं कि भारत में PubG को बैन कर दिया है, भारतीय गवर्नमेंट ने PubG के ऊपर बैन लगा दिया है, ऐसा तो आप सभी जानते हैं। लेकिन आप इसको मानते भी हैं कि भारत में PubG बैन हो गया है? दोस्तों आप में से बहुत से लोग इस बात को नहीं मानते होंगे। दोस्तों जानते तो हैं लेकिन मानते नहीं हैं। क्यों नहीं मानते? क्योंकि जिन भी लोगों के फ़ोन में PubG इंस्टॉल्ड था या PubG गेम वो खेलते थे, उनके फ़ोन में आज भी PubG चल रहा है। जैसे कि मैं भी PubG खेलता था और मेरे फ़ोन में आज भी PubG इंस्टॉल्ड है और PubG चलता भी है। लेकिन PubG सिर्फ अपडेट नहीं हो पाता क्योंकि play स्टोर से PubG को हटा दिया गया है। तो सभी लोगों को ये टेंशन है, सभी लोग इस बात के लिए परेशान रहते हैं कि यार PubG हटा दिया है play स्टोर से, अब कैसे उसे अपडेट करें, क्योंकि अपडेट के बिना तो मज़ा नहीं आता। तो इसी चक्कर में अब सभी लोग जो हैं वो इधर-उधर के नुस्खे या तरीके ढूंढते रहते हैं कि किस तरह से PubG को इंस्टॉल करें या अपडेट करें। तो जैसे कि हम भी गूगल पे यहाँ पर चलिए सर्च कर लेते हैं, जैसे सभी लोग सर्च कर रहे हैं क्योंकि सब परेशान हैं कि कैसे PubG को अपडेट किया जाए, क्योंकि अपडेट वर्जन जो play स्टोर पे तो मिल नहीं रहा। तो दोस्तों इसी चक्कर में वो यूट्यूब और गूगल को छानते रहते हैं और उनको नए-नए तरीके यहाँ पर मिलते हैं। देखिए यहाँ पर कितने सारे तरीके हैं कि PubG को किस तरह से इंस्टॉल करें, किस तरह से अपडेट करें, सारे यहाँ पर आपको नुस्खे मिल जाएंगे। लेकिन आपको ये भी ध्यान देना होगा कि वो नुस्खे या तरीके जो भी आपको बताते हैं वो कहीं ना कहीं आपको कुछ ना कुछ लिंक प्रोवाइड करते हैं, किसी ना किसी लिंक के थ्रू आपको वो अपडेट करवाने की कोशिश करते हैं या आपको बताया जाता है। दोस्तों मैंने बहुत सी वीडियो देखी जिसमें तो आपको play स्टोर के अंदर जाकर वहाँ पर अपनी कंट्री ही बदल कर सेट करने के लिए कहा जाता है। जैसे कि हम इंडियन कंट्री सेलेक्ट करके रखते हैं तो उसे यूएसए की कंट्री यहाँ पर सेलेक्ट करवा रहे हैं, या जिस भी कंट्री में PubG चल रहा है वहाँ की कंट्री सेलेक्ट करवा देते हैं और आपकी क्रेडिट कार्ड या दूसरी डिटेल वहाँ पर सेव करवाने के लिए भी कह दिया जाता है, जिससे कि आपकी जो, जो play स्टोर है वो इंडिया का ना रहकर दूसरी कंट्री का वो एज ए दूसरी कंट्री का play स्टोर यहाँ पर प्रेजेंट करे और उसमें PubG शो होने लग जाए। उसी तरह से बहुत से चैनल्स या वेबसाइट ऐसी हैं जो आपको तरह-तरह के लिंक वहाँ पर दे रही है कि आप ये लिंक डाउनलोड कर लीजिए या वो लिंक डाउनलोड कर लीजिए और उस लिंक को डाउनलोड करने के बाद आपका PubG जो है वो अपडेट हो जाएगा। और दोस्तों हो भी सकता है कि अपडेट हो जाए, लेकिन आपको एक चीज़ ज़रूर ध्यान रखनी है कि जब भी आप किसी भी लिंक से कुछ भी इंस्टॉल कर रहे हैं तो जो थर्ड पार्टी वेबसाइट अगर आपको कुछ दे रही है तो वो आपसे ज़रूर कुछ ना कुछ ले भी रही होगी, आपको फ्री में कभी कोई कुछ नहीं देगा। दोस्तों आपको PubG को अपडेट करने का लालच देकर आपके फ़ोन के अंदर वायरसेस, मेलवेयर या बहुत सारी ऐसी जंक फाइल भी भेजने की कोशिश की जा रही है और उनसे ही आपको सतर्क रहना है। दोस्तों दोस्तों आपको पता भी नहीं चलेगा, खेल खेल में आपका PubG तो अपडेट हो जाएगा लेकिन जो आपकी लाइफ है वो आपकी वर्स्ट बन जाएगी, यानी कि आपको बाद में बहुत पछताना पड़ेगा, क्योंकि उस PubG को अपडेट करने के चक्कर में जो आपने जो अपने आप को जो अपडेट किया हुआ था आज तक, वो आप कहीं ना कहीं अपनी जो कमाई वगैरह है उसको भी गंवाने के कगार पर पहुंच सकते हैं। तो दोस्तों आप PubG के अपडेट वर्जन को भूल कर आपको कभी भी अगर आप अपडेट या किसी भी चक्कर में आप लगते हैं तो थर्ड पार्टी जो एप्लीकेशन को हम परमिशन देते हैं उसको अननोन सोर्स को कभी भी परमिशन मत दीजिए। अगर जेन्युइन साइट्स हैं तो ही आप अपडेट करने के चक्कर में लगिए, क्योंकि इंडिया में तो PubG बैन हो चुका है, ये आप सभी को पता है, और अभी हाल ही में उसको दोबारा से आने का कोई चांस अभी नहीं दिख रहा। तो प्लीज़ आप जो आपको तरह तरह के जो लिंक या अलग अलग के जो आपको गाइडेंस जो आपको मिल रही है उससे आप थोड़ा बच के रहिए और अपडेट करते वक्त अपने आप को जो आपने अपडेट किया है आज तक उसको मत आप डिग्रेड कीजिए। तो यही जानकारी मैं आपको यहाँ देना चाहता था कि आप अगर PubG चलाते हैं तो आपको बाद में रोना पड़ेगा अगर आप PubG के अपडेट के चक्कर में पड़े हुए हैं तो। तो दोस्तों ये जानकारी आपको कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर अच्छी लगी हो वीडियो तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों परिवार के साथ इसे शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान के ऊपर टच करके और उसके बाद घंटी के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि आपको हमारे बनाई हुई नई नई वीडियो लगातार मिलती रहे। ये बिल्कुल फ्री होता है और आप इससे ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।